दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Fantasy Army की एक और नई वीडियो के अंदर। आज मैं आपसे बात करने वाला हूं इंग्लैंड वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो इस सीरीज का पहला T20 international का मैच आज आपको खेला जाता हुआ दिखेगा। इस मैच में कैसे आपको अपनी फैंटेसी टीम बनानी है, वो कौन से खिलाड़ी हैं जिनको आपको ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, वो कौन से खिलाड़ी हैं जिनको आपको स्मॉल लीग में ट्राई करना है, और आज के मैच में दोनों ही टीम की प्लेइंग 11 क्या रहेगी और दोनों ही टीम से 4-4 ओवर की बॉलिंग कौन करेगा, वो आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। देखिए इंग्लैंड की तरफ से ना काफी बड़े बड़े प्लेयर आपको इस सीरीज के अंदर खेलते हुए नहीं दिखेंगे, लेकिन ऑस्ट्रेलिया की टीम जो है अपनी फुल स्ट्रेंथ के साथ यहां पर इस सीरीज के अंदर जो है आ रही है। तो यहां पर चांसेस तो हैं कि ऑस्ट्रेलिया इस सीरीज को विन करेगी, इस मैच को विन करेगी, लेकिन आज के मैच में आपको dream11 की टीम कैसे बनानी है वो आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। दोस्तों इस वीडियो के अंदर ना आप लोगों के लिए 5000 का फ्री गिव अवे रख रखा है। जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि अब से जितनी भी वीडियो मैं आप लोगों के लिए बनाऊंगा, जितनी भी लाइव आप लोगों के लिए मैं करूंगा, हर लाइव हर वीडियो के अंदर आपके लिए 5000 का गिव अवे जो है रखा जाएगा। तो इस वाले मैच में भी आपको 5000 का फ्री गिव अवे देखने को मिलेगा। सबसे पहले जिसने भी अब अभी तक स्पोर्ट्सबाजी एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं करा है, आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में जाइए, स्पोर्ट्सबाजी एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा, जाके स्पोर्ट्सबाजी को डाउनलोड कर लीजिए। अगर आपको रेगुलर बेसिस पे प्रॉफिट कमाना है तो ये जो फैंटेसी एप्लीकेशन है वो आपके फोन में जरूर होनी चाहिए। अब आपको गिव अवे कैसे दिखेगा, देखिए इंग्लैंड वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का मैच ओपन करिएगा स्पोर्ट्सबाजी एप्लीकेशन पे। जैसे ही ओपन करेंगे आपके सामने इस तरीके का एक पेज ओपन होगा। यहां पर जो ये प्रेडेटर्स लीग लिखा हुआ है ना, इस पे क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद सबसे टॉप पे आपको दिख जाएगा 5000 का गिव अवे। इसमें सिर्फ अभी तक जो है 350 लोगों ने ज्वाइन करा है, 4600 लोगों के लिए अभी भी जो है यहाँ पर स्पॉट्स बचे हैं। तो फटाफट से जाइए इस 5000 के गिव अवे को जाके ज्वाइन कर लीजिए। अब आपको एक फायदे की चीज बताता हूं, आज के मैच में ना मेरा सारा का सारा इन्वेस्टमेंट स्पोर्ट्सबाजी एप्लीकेशन के ऊपर ही रहेगा। तो आप लोगों के सामने जो है यहाँ पर मैं टीम क्रिएट कर लेता हूं। अभी आपको बता दूं एक नॉर्मल टीम हम क्रिएट कर लेते हैं, कैसी भी टीम क्रिएट कर लेते हैं ताकि हम यहाँ पर जो है अभी के लिए सिर्फ कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रख ले। तो ये टीम मैंने क्रिएट कर ली। इसके बाद हम जो है यहाँ पर कॉन्टेस्ट को जो है ज्वाइन कर लेते हैं। ये 4 मेंबर वाला कॉन्टेस्ट है, मैं यहाँ पर इन कॉन्टेस्ट को ज्वाइन कर लेता हूँ। तो 10 कॉन्टेस्ट जो है मैं यहाँ पर 149 वाले ज्वाइन कर लेता हूँ और 10 कॉन्टेस्ट जो है मैं ये वाले ज्वाइन कर लेता हूँ। तो 10 कॉन्टेस्ट मैंने जो है यहाँ पर ज्वाइन कर लिए। तो ये चीज ध्यान रखिएगा कि स्पोर्ट्सबाजी के ऊपर ना एक तो आपको कंपटीशन कम देखने को मिलेगा, दूसरी चीज यहां पर आपको एंट्री फीस कम देखने को मिलेगी। अब आपको एक और फायदे की चीज बताता हूं। पहला तो गिव अवे हो गया, दूसरा यहां पर आपको कंपटीशन कम देखने को मिलेगा, एंट्री फीस कम देखने को मिलेगी।
तीसरा फायदा यहाँ पर यह है कि जब आप स्पोर्ट्सबाजी एप्लीकेशन पे डिपॉजिट करने जाएंगे ना, तो आपको यहाँ पर ना एक कोड यूज करना है जिससे आपको प्रॉफिट मिलेगा। ये जो वॉलेट का बटन आपको दिख रहा है ना, इस वॉलेट के बटन पे क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने इस तरीके का पेज ओपन होगा। ये जो ऐड मनी का बटन है ना, इस ऐड मनी के बटन पे क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद जितना भी अमाउंट आपको ऐड करना है, 100 रुपए ऐड करने हैं, 200 ऐड करने हैं, 300 ऐड करने हैं, 10,000 ऐड करने हैं, उतना अमाउंट डालिएगा। डालने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, ये जो यहाँ पर अप्लाई प्रोमो कोड लिखा हुआ है ना, इस अप्लाई प्रोमो कोड पे क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद ना यहाँ पर आपको एक प्रोमो कोड डालना है। प्रोमो कोड क्या डालना है, FLAT10 flat 10। ये कोड अगर आप यहां पर डालेंगे ना तो आपको फायदा क्या मिलेगा, अगर आप 1000 रुपए डिपॉजिट करेंगे तो आपके वॉलेट में 1100 रुपए आएंगे, यानी कि 10% का रियल कैश आपके वॉलेट में आएगा। 100 रुपए आपको तुरंत का तुरंत प्रॉफिट हो जाएगा। 10,000 डिपॉजिट करेंगे तो आपको जो है यहां पर 11,000 आपके वॉलेट में मिलेंगे। 1 लाख डिपॉजिट करेंगे तो 1,10,000 रुपए आपके वॉलेट में आ जाएंगे। मतलब सिर्फ डिपॉजिट करा और तुरंत ही प्रॉफिट हो गया। तो ऐसा किसी फैंटेसी एप्लीकेशन में होता नहीं है। तो फ्लैट 10 कोड का यूज करिएगा और आपको 10% का एक्स्ट्रा कैश यहां पर देखने को मिल जाएगा। और आज के दिन मेरा सारा का सारा जो इन्वेस्टमेंट है ना वो स्पोर्ट्सबाजी एप्लीकेशन पे रहेगा, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फटाफट से स्पोर्ट्सबाजी एप्लीकेशन को जाके डाउनलोड कर लीजिएगा। देखिए, सबसे पहले अगर आप लोगों ने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं करा है तो फटाफट से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, आपको सबसे ऊपर जो है टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा। क्लिक करिए और फटाफट से टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। ऑलरेडी 1,70,000 से ज्यादा लोग टेलीग्राम पे जुड़ चुके हैं। अगर आप लोग टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं फटाफट से जाके टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं यहां पर सबसे पहले वेन्यू के बारे में। देखिए, मैच खेला जाएगा दी रोज बाउल साउथहैम्पटन में। बात करें यहां की अगर पिच रिपोर्ट के बारे में तो रिसेंटली यहां पर ना 100 का टूर्नामेंट खेला गया था और 100 के टूर्नामेंट के अंदर हमने क्या देखा था कि जो यहाँ की पिच थी ना वो दो डिपार्टमेंट के लिए बहुत ज्यादा अच्छी थी। एक तो बैटिंग डिपार्टमेंट, दूसरा फास्ट बॉलिंग डिपार्टमेंट, यानी कि बल्लेबाज और तेज गेंदबाजों के लिए यहाँ पर सबसे ज्यादा मदद थी। बॉल जो है आप मान के चलिए शुरुआती ओवर्स में थोड़ा बहुत स्विंग कर रही थी, लेकिन जैसे जैसे मैच यहां पर आगे बढ़ रहा था ना, जो पिच थी वो बल्लेबाजों के लिए बेहतर यहां पर होती जा रही थी। बस एक चीज का ध्यान रखिएगा कि तेज गेंदबाजों को ना थ्रू आउट the match यहां पर जो है एक्स्ट्रा बाउंस आपको देखने को मिलेगा। तो तेज गेंदबाज जो है आपको पूरे मैच में जो है गेम में रहते हुए दिखेंगे, लेकिन बल्लेबाज जब यहां पर थोड़ा सा संभल जाएंगे उसके बाद यहां पर बल्लेबाजी भी आसान होगी, ये चीज ध्यान रखिएगा। स्पिनर्स के लिए यहां पर ज्यादा कुछ मदद नहीं है, बहुत ज्यादा टर्न आपको यहां पर देखने को नहीं मिलेगा। तो बल्लेबाज और तेज गेंदबाज आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, ये चीज ध्यान रख के चलिएगा।
बात करें यहाँ पर वेन्यू स्टैट्स के बारे में, आपको बता दूं यहाँ पर अभी तक ना टोटल T20 international के 11 मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से पहले बैटिंग करने वाली टीम ने 7 मुकाबले जीते हैं, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने 4 मुकाबले जीते हैं। आपको बता दूं यहाँ पर ना जो सेकंड इनिंग है उसमें बल्लेबाजी करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, क्योंकि सेकंड इनिंग के अंदर यहाँ की जो पिच है ना वो पहली इनिंग के मुकाबले थोड़ी सी स्लो हो जाती है, जिसके चलते चेज करना काफी ज्यादा यहाँ पर मुश्किल हो जाता है। एवरेज स्कोर की बात करूं तो पहली इनिंग का औसतन स्कोर 172 आपको देखने को मिलेगा। अब इससे खुद आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर पहली इनिंग का जो एवरेज स्कोर है वो 172 है तो पिच आपको कैसी देखने को मिलेगी। तो बल्लेबाजों के लिए यहां पर सबसे ज्यादा मदद होती है, ये चीज ध्यान रख के चलिएगा। बात करते हैं लास्ट के 4 मैचेस के बारे में। देखिए साउथहैम्पटन रोज बाउल के ऊपर ना रिसेंटली 100 के मैचेस खेले गए थे और यहां पर जो लास्ट के 400 मैचेस है उनको अगर आप देखेंगे तो आपको हर एक मैच में एक चीज देखने को मिलेगी कि रन यहां पर जो है काफी ज्यादा बने हैं, क्योंकि पिच यहां पर जो है आपको हार्ड देखने को मिलती है, बॉल बल्ले पे जो है यहां पर आसानी से आती है और चौके छक्के यहां पर जम के लगते हैं। दूसरी चीज क्या है कि तेज गेंदबाजों को एक्स्ट्रा बाउंस मिलता है, इसलिए आपको जो है यहां पर फास्ट बॉलर ज्यादा विकेटें निकालते हुए दिखेंगे। जैसे यहां देखेंगे पहले मैच में 5 विकेट फास्ट बॉलर ने निकाली है, दूसरे मैच में देखेंगे 10 विकेट निकाल रखी है, यहां देखेंगे 6 विकेट फास्ट बॉलर ने निकाल रखी है और यहां पर आप देखेंगे चौथे मैच में 10 विकेट फास्ट बॉलर ने निकाल रखी है। स्पिनर्स को ज्यादा मदद नहीं है, यहां 1 विकेट स्पिनर को है, यहां 2 विकेट है और यहां पर 1 विकेट है। तो स्पिनर्स के लिए ना ज्यादा कुछ आपको यहां पर देखने को नहीं मिलेगा। यहां पर बल्लेबाज और तेज गेंदबाज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं और जितने ज्यादा बल्लेबाज जितने ज्यादा तेज गेंदबाज अपनी टीम में लेंगे उतना ज्यादा आपको प्रॉफिट होने वाला है। बात करें हेड टू हेड मैच के बारे में, आपको बता दूं ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच में ना टोटल अभी तक T20 international में 24 मुकाबले खेले गए हैं और ये जो राइवलरी है ये काफी पुरानी राइवलरी है और टक्कर की राइवलरी है, जिसमें इंग्लैंड ने 11 मुकाबले जीते हैं, ऑस्ट्रेलिया ने भी 11 ही मुकाबले जीते हैं। लेकिन एक छोटी सी चीज जो है, ये वाली जो इंग्लैंड की टीम है ना ये उतनी ज़्यादा आपको स्ट्रांग देखने को नहीं मिलेगी। काफ़ी नए प्लेयर्स आपको जो है इंग्लैंड की टीम में देखने को मिलेंगे और ऑस्ट्रेलिया जो है अपनी फुल स्ट्रेंथ टीम के साथ यहाँ पर जो है आई है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के चांसेस इस मैच को जीतने के थोड़े से ज्यादा रहेंगे। तो ऑस्ट्रेलिया के जितने ज्यादा प्लेयर अपनी टीम में लेंगे उतना ज्यादा प्रॉफिट आपको होने वाला है। बाकी अगर आप लोग अभी तक टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं फटाफट से टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं सबसे पहले होम टीम इंग्लैंड के बारे में। देखिए इंग्लैंड की तरफ से अगर मैं टीम न्यूज की बात करूं तो जॉस बटलर जो है यहां पर इंजर्ड है, 100 के टूर्नामेंट में वो इंजर्ड हो गए थे और उनकी जगह नई कप्तानी फिल सॉल्ट को मिली है, तो फिल सॉल्ट जो है आपको इस इंग्लैंड टीम की कप्तानी करते हुए दिखेंगे। बात करें यहां पर इंग्लैंड टीम की प्लेइंग 11 के बारे में, इनके बैटिंग ऑर्डर के बारे में और इनकी तरफ से 4-4 ओवर की बॉलिंग कौन करेगा उसके बारे में, तो वो कुछ इस तरीके से रहेगा। Will Jacks, Phil Salt आपको टीम के लिए ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। 1 डाउन पे आपको जो है जॉर्डन कॉक्स देखने को मिलेंगे, 2 डाउन पे आपको जो है जैकब बेथल देखने को मिलेंगे, फिर Liam Livingstone, Jamie Overton, Sam Curran, Jofra Archer, Saqib Mahmood, Adil Rashid, Reece Topley. ये रहेगी इंग्लैंड की प्लेइंग 11, ये रहेगा इंग्लैंड का बैटिंग ऑर्डर। इंग्लैंड की तरफ से 4-4 ओवर की बॉलिंग कौन करेगा? देखिए 5 मेन बॉलर के साथ जो है इंग्लैंड की टीम आ रही है, जिसमें Sam Curran, Jofra Archer, Saqib Mahmood, Adil Rashid और रीस टोपले आपको 4-4 ओवर पूरे करते हुए दिखेंगे। अगर जरूरत पड़ी तो लियाम लिविंगस्टन जो है लेफ्ट हैंडर्स के आगे आपको कुछ ओवर्स जो है डालते हुए दिख सकते हैं, लेकिन ज्यादा चांसेस है कि यहां पर यही 5 बॉलर जो है आपको पूरे 20 ओवर डालते हुए दिखेंगे। डेथ ओवर में बॉलिंग कौन करेगा? देखिए जोफ्रा आर्चर तो कंफर्म है डेथ ओवर में बॉलिंग करेंगे। जोफ्रा आर्चर के साथ ना सैम करन के ज्यादा चांसेस है डेथ ओवर में बॉलिंग करने के, क्योंकि इंग्लैंड की टीम ना ज्यादातर डेथ ओवर्स में जोफ्रा आर्चर के साथ सैम करन को ही यूज करती है। मतलब सैम करन एक परमानेंट डेथ ओवर बॉलर है इंग्लैंड के, तो सैम करन और जोफ्रा आर्चर आपको डेथ ओवर में बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। अब बात करें इन सभी प्लेयर्स के रिकॉर्ड के बारे में, तो सबसे पहले खिलाड़ी हैं Will Jacks, ताबड़तोड़ हिटर और ऐसे बल्लेबाज जो यहां पर कभी भी मैच को कहीं से कहीं लेके जा सकते हैं, लेकिन इनके साथ सिर्फ एक जो दिक्कत है, ये totally hit and miss type के बल्लेबाज हैं। कब चलेंगे कब नहीं चलेंगे इसकी प्रिडिक्शन आप नहीं कर सकते। आपने आरसीबी के लिए भी इनको खेलते हुए देखा होगा, एक मैच में सेंचुरी मारी, दूसरे मैच में 0 पे आउट हो गए। तो इनके साथ यही है कि ये चल गए तो एक तरफा मैच को कर देंगे, नहीं चले तो ये 0 पे आउट हो जाएंगे। अगर पिच रिपोर्ट में आता है पिच बल्लेबाजों के लिए अच्छी है, Will Jacks को आप जरूर अपनी टीम में लीजिए, लेकिन अगर आता है कि पिच आपको स्लाइटली टू पेस देखने को मिलेगी, आप Will Jacks को आराम से छोड़ सकते हैं। दूसरे खिलाड़ी हैं फिल सॉल्ट, जो कि टीम के लिए आपको विकेट कीपिंग भी करते हुए दिखेंगे। रिसेंट फॉर्म अगर आप देखोगे फिल सॉल्ट का, वो कमाल का चल रहा है, T20 के बेहतरीन बल्लेबाज हैं और T20 international में अगर आप एवरेज देखोगे तो 35 का एवरेज आपको इनका देखने को मिलेगा। बढ़िया पिक रहेंगे, विकेट कीपिंग से भी आपको अच्छे खासे फैंटेसी पॉइंट देंगे, मस्ट है पिक रहेंगे, टीम में लेके चलिएगा। जॉर्डन कॉक्स की बात करूं तो रिसेंटली जो 100 का टूर्नामेंट हुआ था उसमें काफी ज्यादा इंप्रेस करा था। 3-4 अच्छी नॉक्स जो है जॉर्डन कॉक्स ने 100 के टूर्नामेंट में खेली थी। अगर आप देखेंगे 25 की, 39 की, 61 की, 46 की और 61 और 46 की जो नॉक है उसमें ये not out भी रहे हैं। तो बढ़िया बल्लेबाज हैं, टेक्निकली काफी ज्यादा स्ट्रांग है। हाँ, बस ये चीज का ध्यान रखिएगा, ये ऐसे बल्लेबाज है कि शुरुआत में थोड़ा सा टाइम लेते हैं, लेकिन जब इनकी आंखें पिच के ऊपर टिक जाती हैं तो फिर बढ़िया हिटिंग भी यहाँ पे करते हैं। अगर पिच बल्लेबाजों के लिए अच्छी होती है, जॉर्डन कॉक्स को भी आप ट्राई कर सकते हैं। जैकब बेथल की बात करूं, अच्छे बल्लेबाज है लेकिन बहुत ज्यादा कंसिस्टेंट नहीं है। वैसे तो डोमेस्टिक लेवल पे ये बॉलिंग भी आपको करते हुए दिखते हैं, बट मुझे नहीं लगता कि इंटरनेशनल लेवल पे इनको बॉलिंग करवाई जाएगी और बहुत ज्यादा भरोसेमंद भी नहीं है, तो फिलहाल के लिए आप इनको आराम से छोड़ दीजिएगा। लियाम लिविंगस्टन की बात करूं तो छक्कों की आप इनको मशीन कह सकते हो, तगड़े हिटर हैं और चौके छक्कों में ज्यादातर आपको डील करते हुए दिखेंगे। रिसेंट जो फॉर्म था वो भी काफी अच्छा था, 100 के लास्ट के 3 मैचेस आप उठा के देखोगे 43 रन, 55 रन, 30 रन की बेहतरीन नॉक खेली थी। और पंजाब किंग्स के लिए भी आपने आईपीएल में देखा था, ताबड़तोड़ इन्होंने हिटिंग करी थी। अच्छे पिक रहेंगे, टीम में लेके चलिएगा। लेफ्ट हैंडर्स के आगे आपको बॉलिंग भी करते हुए दिखेंगे। जेमी ओवरटन की बात करूं तो हालिया दिनों में फॉर्म उतना अच्छा नहीं चल रहा, डोमेस्टिक लेवल पे भी काफी ज्यादा कुछ इंप्रेस इन्होंने अभी तक नहीं करा है, आराम से छोड़ दीजिएगा, बॉलिंग मिलने के भी चांसेस कम है। सैम करन बहुत ही अच्छे हिटर हैं, आपको जो है 15 से 20 रन की पारी कभी भी खेल के दे सकते हैं, पहली चीज। दूसरी चीज, अपनी स्विंग गेंदबाजी के लिए जाने जाते हैं और शॉर्ट पिच गेंदबाजी के लिए जाने जाते हैं, डेथ ओवर के स्पेशलिस्ट बॉलर है, मस्ट पिक रहेंगे, टीम में लेके चलिएगा। जोफ्रा आर्चर 145 प्लस की स्पीड से यहाँ पर जो है आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, लगातार जो है बॉडी लाइन पे बाउंसर्स का प्रयोग करते हैं जहां पर इनको सफलता मिलती है। और अभी 100 के टूर्नामेंट में आपने देखा ताबड़तोड़ विकेटें इन्होंने हर मैच में निकाली। और इंग्लैंड के आगे अगर आप देख, सॉरी ऑस्ट्रेलिया के आगे अगर आप देखेंगे 4 मुकाबलों में 4 विकेट ऑलरेडी इन्होंने निकाल रखी है, मस्ट पिक रहेंगे, लेके चलिएगा। शाकिब महमूद की बात करूं, देखिए सिंपल एक बात आपको बताता हूं, अगर पिच रिपोर्ट में आता है शुरुआती ओवर्स में तेज गेंदबाजों को मूवमेंट मिलेगा तो शाकिब महमूद को आंख बंद करके पिक करिएगा, क्योंकि जो इनकी स्ट्रेंथ है वो है स्विंग गेंदबाजी। शुरुआती ओवर्स में जब तेज गेंदबाजों को मूवमेंट मिलता है ये भरपूर विकेटें निकालते हैं। 100 के टूर्नामेंट में भी हमने ये देखा था, जब शुरुआती ओवर्स में बॉल अच्छा खासा स्विंग हो रही थी तो शाकिब महमूद को विकेटें मिल रही थी। अगर पिच रिपोर्ट में आता है तेज गेंदबाजों को मूवमेंट मिलेगा, आप ट्राई करिएगा, वरना छोड़ दीजिएगा। Adil Rashid wicket taker bowler हैं और आप मान सकते हैं कि आदिल रशीद किसी भी पिच पे आपको विकेट निकाल के दे सकते हैं, बट यहां पर जो पिच है ना साउथहैम्पटन की, ये बहुत ज्यादा स्पिनर फ्रेंडली नहीं है, तो एक विकेट या ज्यादा से ज्यादा 2 विकेट निकालेंगे। अगर आदिल रशीद को ट्राई करना है तब ट्राई करिएगा जब आपको इंग्लैंड की टीम सेकंड इनिंग में बॉलिंग करते हुए दिखे। अगर इंग्लैंड ने 180, 190, 200 का टारगेट दे दिया, ऑस्ट्रेलिया अंडर प्रेशर चला गया, तो हिट करने के चक्कर में आदिल रशीद को विकेटें मिल सकती हैं, तो सेकंड इनिंग में ट्राई करेंगे, ज्यादा बेहतर रहेगा। रीस टोपले की बात करूं, अच्छे left arm medium fast bowler है, 6 6.5 फुट के खिलाड़ी हैं और शॉर्ट पिच गेंदबाजी का अच्छा खासा यूज करते हैं, बाउंसर्स का बढ़िया प्रयोग करते हैं और थोड़ा बहुत जो है बीच बीच में कटर्स का भी प्रयोग करते हैं। 1 से 2 विकेट कभी भी निकाल सकते हैं, ट्राई करना चाहे कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा विकेट टेकर नहीं है, ये चीज यहाँ पे ध्यान रख के चलिएगा। बाकी और कोई खिलाड़ी आपको इंग्लैंड की तरफ से खेलता हुआ नहीं दिखेगा। अब जो लोग अभी तक टेलीग्राम से नहीं जुड़े फटाफट से टेलीग्राम से जुड़ जाओ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बात करते हैं अब यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के बारे में। देखिए ऑस्ट्रेलिया की तरफ से अगर मैं टीम न्यूज की बात करूं तो ऑस्ट्रेलिया के सारे खिलाड़ी सिलेक्शन के लिए अवेलेबल हैं। बात करें ऑस्ट्रेलिया की प्लेइंग 11 के बारे में, इनके बैटिंग ऑर्डर के बारे में, तो वो कुछ इस तरीके से रहेगा।
Jake Fraser McGurk, Travis Head आपको टीम के लिए ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। दो पावरफुल हिटर जो कि मैच को कहां से कहां लेके जा सकते हैं, ये आपने आईपीएल में देखा था। Jake Fraser McGurk Delhi Capitals के लिए खेल रहे थे और ट्रेविस हेड ने तो भैया सनराइजर हैदराबाद के लिए क्या ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करी थी, आपने देखा ही था। तो ये दोनों आपको ओपन करते हुए दिखेंगे। 1 down Mitchell Marsh, 2 down Josh Inglis, फिर Marcus Stoinis, Tim David, Aaron Hardie, Cameron Green, Sean Abbott, Josh Hazlewood और एडम जैम्पा। ये रहेगी ऑस्ट्रेलिया की प्लेइंग 11, ये रहेगा ऑस्ट्रेलिया का बैटिंग ऑर्डर। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से 4-4 ओवर की बॉलिंग कौन करेगा? देखिए बॉलिंग में इनके पास ऑप्शन काफी सारे हैं, बट मिचेल मार्श आपको बॉलिंग करते हुए नहीं दिखेंगे, ये चीज ध्यान रखिएगा। मिचेल मार्श जो है एज अ बैट्समैन आपको जो है इस सीरीज में खेलते हुए दिखेंगे। 4-4 ओवर की बात करूं तो जैम्पा अपने 4 ओवर पूरे करेंगे, हेजलवुड अपने 4 ओवर पूरे करेंगे, शॉन एबट अपने 4 ओवर पूरे करेंगे, इवन कैमरन ग्रीन भी 4 ओवर पूरे ही करेंगे। आखिरी बचे हुए जो 4 ओवर हैं उसमें से 2 से 3 ओवर आपको मार्कस स्टोइनिस डालते हुए दिखेंगे और 1 से 2 ओवर अगर जरूरत पड़ी तो एरोन हार्डी को भी यहां पर बॉलिंग करवाई जा सकती है। वैसे मिचेल मार्श भी बॉलिंग कर सकते हैं, बट चांसेस उनके कम है क्योंकि T20 में अब हालिया दिनों में वो ज्यादा बॉलिंग नहीं करते हैं। डेथ ओवर की बात करूं तो हेजलवुड तो कंफर्म है डेथ ओवर में बॉलिंग करेंगे। हेजलवुड के साथ आपको शॉन एबट जो है डेथ ओवर में बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, ये चीज यहाँ पे ध्यान रख के चलिएगा। अब इन सभी खिलाड़ियों के रिकॉर्ड देखिए। सबसे पहले खिलाड़ी हैं जेक फ्रेजर मैकगर्क। आप इनका रिसेंट फॉर्म अगर आप देखेंगे वो इतना खराब है कि आप कहोगे इनको ड्रॉप कर दो, बट एक चीज मैं आपको सिंपल समझा दूं, ये बल्लेबाज बहुत तगड़ा है, ये टोटली ऐसा बल्लेबाज है कि मैच को कहीं से कहीं लेके जा सकता है। और अगर पिच बल्लेबाजों के लिए अच्छी हुई ना तो कब ये आपको अपने 6 ओवर में अपनी हाफ सेंचुरी कंप्लीट करता हुआ दिख जाए, ये चीज आपको समझ नहीं आएगी। तो जेक फ्रेजर मैकगर्क को जरूर लीजिएगा अगर पिच बल्लेबाजों के लिए अच्छी होती है। वैसे भी रोज बाउल की जो पिच है वो बल्लेबाजों के लिए अच्छी रहती है, मस्ट पिक रहेंगे, फ्रेजर मैकगर्क को लेके चलिएगा। ट्रेविस हेड की बात करूं तो भैया कमाल के बल्लेबाज है, तगड़े हिटर हैं। अभी अभी आईपीएल में जो है तगड़ी बल्लेबाजी करी, फिर जो 100 का टूर्नामेंट हुआ उसमें भी तगड़ी एक 80 रन की इन्होंने नॉक खेली, मस्ट पिक रहेंगे यहां पर लेके चलिएगा। मिचेल मार्श की बात करूं तो एक कंसिस्टेंट बल्लेबाज जो 30 से 35 रन की पारी ना हर मैच में खेलते हैं और रिसेंट टाइम में आपने देखा होगा T20 international में ज्यादा बॉलिंग ये करते नहीं है, तो एज अ बैट्समैन काफी अच्छे पिक रहेंगे। अगर पिच बल्लेबाजों के लिए बेहतर होती है मिचेल मार्श को जरूर लेके चलिएगा। जॉश इंग्लिश की बात करूं तो अभी जो 100 का टूर्नामेंट हुआ था उसमें सेंचुरी लगा के आए हैं। इसी के साथ साथ T20 international में देखेंगे 31 का एवरेज भी देखने को मिलेगा, तगड़े हिटर हैं। अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग आपको करते हुए दिखती है जॉश इंग्लिश को जरूर कंसीडर कर सकते हैं। इनके साथ आपको एक जो बेनिफिट मिलेगा वो है विकेट कीपिंग का, विकेट कीपिंग से भी काफी अच्छे फैंटेसी पॉइंट आपको ये देते हुए दिख जाएंगे। बात करें यहां पर मार्कस स्टोइनिस के बारे में, कटर्स के लिए जाने जाते हैं, तगड़े हिटर हैं और ये ऐसे बॉलर हैं कि ये कभी भी आपको 1 से 2 विकेट निकाल के दे देंगे। बैटिंग आ गई तो बैटिंग में 20 से 25 रन भी बना देंगे। इस मैदान पे खेलना पसंद करते हैं। 42 का एवरेज है इस मैदान पे और इंग्लैंड के आगे 24 का एवरेज और 7 विकेट भी निकाल चुके हैं। मस्ट पिक रहेंगे, लेके चलिएगा। टिम डेविड की बात करूं, तगड़े हिटर हैं, ये वो खिलाड़ी है जिनको बोला जाए जाके मैच खत्म करो, मैच खत्म कर देते हैं। यहाँ पे जाके इतने रन चाहिए, ये उतने रन बना देते हैं। ये तगड़े हिटर है, बट दिक्कत क्या है, इनका बैटिंग ऑर्डर इनका इतना नीचे है कि उतने ज्यादा काम नहीं आएंगे, आराम से छोड़ दीजिएगा। एरॉन हार्डी की भी बात करूं तो बहुत ज्यादा बैटिंग से भरोसा करिएगा मत और बॉलिंग में भी बहुत ज्यादा विकेट टेकर नहीं है, आराम से छोड़ दीजिएगा। कैमरन ग्रीन जो कि बल्लेबाज काफी अच्छे हैं। अब आप ये चीज देखें कि आरसीबी के लिए कैमरन ग्रीन जो है 1 डाउन 2 डाउन पे बैटिंग करते हैं, बट यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के लिए ये मिडल ऑर्डर में आपको बैटिंग करते हुए दिखेंगे। तो बैटिंग की गहराई ऑस्ट्रेलिया पहले से काफी ज्यादा बढ़िया बना के चलती है और इनके पास नंबर 8-9 तक भी अच्छे बल्लेबाज आपको देखने को मिलते हैं। तो कैमरन ग्रीन बढ़िया पिक रहेंगे, टीम में लेके चलिएगा। शॉन एबट देखिए बैटिंग थोड़ी बहुत कर लेते हैं, बट ये ज्यादा से ज्यादा 10 रन 15 रन ही बनाते हैं। अगर दिन हुआ तो कभी कभार हाफ सेंचुरी आ जाती है इनके बल्ले से, बट रिसेंट टाइम में बैटिंग थोड़ी सी इनकी खराब जरूर हुई है, लेकिन बॉलिंग में विकेट टेकर हैं, कटर्स का बढ़िया प्रयोग करते हैं और बीच बीच में आपको जो है बाउंसर्स भी डालते हुए देखेंगे। मस्ट पिक रहेंगे, लेके चलिएगा। हेजलवुड की बात करो, शुरुआती ओवर्स में मूवमेंट हासिल करते हैं, यॉर्कर काफी अच्छी है हेजलवुड के पास, मस्ट पिक रहेंगे, लेके चलिएगा। Adam Zampa wicket taker bowler हैं, 1 से 2 विकेट निकालते हैं, मस्ट पिक रहेंगे, लेके चलिएगा। बाकी और कोई खिलाड़ी मुझे नहीं लगता यहां पर ऑस्ट्रेलिया की तरफ से भी आपको खेलता हुआ दिखेगा। चलिए अब देखते हैं आज के मैच में हमारी dream11 की टीम क्या रहेगी। चलिए अब देख लेते हैं आज के मैच में हमारी dream11 की टीम क्या रहेगी। विकेट कीपिंग सेक्शन में फिल सॉल्ट और जॉश इंग्लिश को पिक करेंगे, दोनों ही आपको जो है यहां पर विकेट कीपिंग जो है करते हुए दिखेंगे। इसी के साथ साथ बैटिंग भी टॉप ऑर्डर में करते हुए दिखेंगे, तो दोनों को मैं अपनी टीम में लेके चलूंगा। बैटिंग सेक्शन में मिचेल मार्श, ट्रेविस हेड तो मस्ट है पिक है, इन दोनों को टीम में रखना है। जेक फ्रेजर मैकगर्क को अगर आपको लेना है तो बस सिंपल ध्यान रखिएगा, अगर पिच बल्लेबाजों के लिए अच्छी होती है तभी लेना है। अगर 2 पेस विकेट, स्लो विकेट आपको रोज बाउल पे देखने को मिलती है, डायरेक्टली छोड़ दीजिएगा, क्योंकि फिर उन पिचेस पे चलने के चांसेस काफी ज्यादा कम हो जाएंगे। ऑलराउंडर सेक्शन में मार्कस स्टोइनिस को लेके चलेंगे, सैम करन, कैमरन ग्रीन को लेके चलेंगे, क्योंकि तीनों ही बैटिंग से भी आपको अच्छे खासे फैंटेसी पॉइंट दे देंगे और बॉलिंग में आपको 1 से 2 विकेट तो पक्का निकाल के देंगे। बॉलिंग सेक्शन में Adam Zampa, Hazlewood, Jofra Archer को पिक करेंगे। अब एक चीज का ध्यान रखिएगा, मैंने ये जो टीम है ना वो ऑस्ट्रेलिया के फेवर में बनाई है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ऑन पेपर काफी ज्यादा आपको स्ट्रांग देखने को मिलेगी। लेकिन फ्रेजर मैकगर्क की जगह अगर आप आदिल रशीद को ऐड करना चाहें कर सकते हैं। भले ही आदिल रशीद के यहाँ पर जो उनको पिच चाहिए वैसी पिच यहाँ पर नहीं है, बट 1 से 2 विकेट वो निकाल देंगे, कम से कम 30 से 35 फैंटेसी पॉइंट पक्का दे देंगे। तो अगर आप फ्रेजर मैकगर्क को ड्रॉप करके कोई बॉलर बढ़ाना चाहते हैं तो इंग्लैंड की तरफ से आदिल रशीद को ले सकते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो मार्कस स्टोइनिस और सैम करन को मैं जो है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ऑप्शन में रखूंगा, क्योंकि दोनों ही बैटिंग भी मुझे करते हुए दिख जाएंगे और बॉलिंग में भी आपको विकेट निकालते हुए दिख जाएंगे। अगर इनकी जगह अगर आप किसी और को कैप्टन वाइस कैप्टन करना चाहते हैं तो ट्रेविस हेड आपके पास एक अच्छी ऑप्शन है। इसके अलावा एडम जैम्पा एक अच्छी ऑप्शन है। अगर ऑस्ट्रेलिया सेकेंड इनिंग में बॉलिंग करती है तो एडम जैम्पा को भी आप वाइस कैप्टन यहां पर कर सकते हैं। तो चलिए फिर इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर। जब तक के लिए bye bye, thank you so much दोस्तों।